Punjab में ड्रग्स का जाल समाज में ऐसे फैला हुआ है कि आम लोगों की जिंदगी के ताने बाने इसमें उलझ गए हैं। राजनीति में भी ये मुद्दा चुनावों में हार या जीत तय कर रहा है, लेकिन तमाम कोशिशों के बावजूद पंजाब में ड्रग्स की तस्करी पर लगाम लगाना मुश्किल ही रहा है। सीमा पार से स्मगलिंग के लिए नए नए तरीके अपनाए जा रहे हैं। ड्रोन से डिलीवरी हाल ही में पकड़ी गई। हमारी ग्राउंड रिपोर्ट।
अभी तक केवल सुना था, लेकिन पहली बार वीडियो सामने है जो बता रहा है कि सीमा पार पाकिस्तान से पंजाब में ड्रोन के जरिए ड्रग्स लाई जा रही है। इस वीडियो में ड्रोन के साथ आधा किलो हेरोइन का पैकेट है जो दिन दहाड़े भारतीय सीमा में आया। घटना पंजाब के सरहदी जिले तरनतारन की है। इसी हफ्ते पुलिस ने सवा तीन किलो हेरोइन के साथ तीन ड्रग स्मगलर को गिरफ्तार किया और उनके पास से न सिर्फ ड्रोन बरामद हुआ बल्कि ड्रोन वीडियो भी मिला। लेकिन इस घटना से पुलिस की चिंता बढ़ गई, क्योंकि अभी तक ड्रोन के रात में आने का चलन था, अब दिन में भी आने लगा है।
ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਟਰਾਂਸਪੋਂਡਰ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੇ ਹੋਰ ਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ਚੱਲ ਹੀ ਰਹੇ।
ट्रांस बॉर्डर ड्रग्स तस्करी तो होती ही थी, लेकिन अब बॉर्डर से ड्रोन के जरिए दोपहर में एक दो किलो के पैकेट भी गिराए जाते हैं।
ਇਹਦੇ ਚ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਆਈ ਹੈ ਉਹ ਆਈ ਹੈ।
वैसे ड्रग्स केवल ड्रोन के जरिए ही नहीं, दरिया के जरिए भी पाकिस्तान से आ रही है। पंजाब पुलिस की एसटीएफ ने मंगलवार को 41 किलो हेरोइन के साथ तीन स्मगलर गिरफ्तार किए, जो पाकिस्तान से रावी नदी के जरिए ड्रग्स अमृतसर लाए थे। पिछले कुछ समय में पंजाब पुलिस ने अकेले और बीएसएफ के साथ मिलकर बड़ी मात्रा में ड्रग्स के खिलाफ कार्रवाई की। पिछले एक साल में पंजाब में 1214 किलो हेरोइन पकड़ी गई, जबकि उससे पहले एक साल में चार सौ छप्पन किलो पकड़ी गई थी। पिछले एक साल में 13,035 ड्रग्स के मामले दर्ज हुए, जिसमें 17,565 लोगों की गिरफ्तारी हुई, जबकि उसके पहले एक साल में दस हजार दो सौ अट्ठावन मामले दर्ज हुए थे और 14,170 लोग गिरफ्तार हुए थे। पिछले एक साल में साढ़े दस करोड़ रुपए ड्रग्स मनी भी बरामद हुई, जबकि उससे पहले लगभग साढ़े तीन करोड़ बरामद हुई थी। वैसे ये सवाल जरूर उठ सकता है कि इतने बड़े पैमाने पर ड्रग्स बरामद होना पुलिस और सुरक्षा बलों की कामयाबी का नतीजा है या फिर सीमा पार से ड्रग्स की सप्लाई बढ़ी है।
ਬੜੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ।
पंजाब सरकार और पंजाब पुलिस का एक ये दृढ़ संकल्प है कि पंजाब से जो नशा है, जो ड्रग्स आ रही हैं, उन पे पूरी तरह अंकुश लगाया जा सके।
पंजाब पुलिस और बीएसएफ के बीच यह भी फैसला हुआ है कि अब ड्रग स्मगलिंग में पकड़े जाने वाले लोगों की संपत्ति जब्त की जाएगी।
Punjab में ड्रग्स वो समस्या है जो आम आदमी पार्टी शुरू से ही उठाती रही और इसका खात्मा करने का वादा करके ही आम आदमी पार्टी सत्ता में आई। अब पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने दावा किया है कि पंजाब में ड्रग्स समस्या का अंत अगले साल तक हो जाएगा। ऐसे में पंजाब में ड्रग्स खात्मे के लिहाज से अगले कुछ महीने अहम रहेंगे। चंडीगढ़ से अमरजीत सिंह के साथ मैं शरद शर्मा, NDTV India.
और इस बीच पंजाब में राज्यपाल बनवारी लाल और मुख्यमंत्री भगवंत मान की तनातनी के केंद्र में राज्य में ड्रग्स की तस्करी और बिक्री रोकने का मामला भी है। शुक्रवार को ही राज्यपाल ने चेतावनी दी थी कि अगर जल्द ही राज्य सरकार उनके सवालों का जवाब नहीं देती है तो वो राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर सकते हैं। अब सीएम भगवंत मान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया है कि सरकार ड्रग्स तस्करी और इस्तेमाल से जुड़े सभी पहलुओं पर कार्रवाई कर रही है और राज्यपाल को इसकी पूरी जानकारी है।